नमस्कार दोस्तों क्लास सेवन तुम्हारा स्टेट वोर्ड मैथेमाटिक्स चाप्ट नुम्बर त्री एद्जिएफ एंड इलसियम उसमें प्रैक्टिस सेट ट्यल कोशन नुम्बर बॉन के त्री कोशन इसके पहले जो वीडियो है उसमें हो चुके हैं अब आगे के कुशन हमें इस वीडियो में सॉल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी के अनुरत है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें जिससे कि सभी को फाइदा हो जाए और बिल आकान प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएं अब हमें एच्छी आप फाइंड करना है 16 और 27 का अब देखिए 16 के अगर हम प्राइम फेक्टरस फाइंड करें तो क्या होगा टू से डिवैड होगा है टू एट जा 16 टू से डिवैड होगा टू फोर जा एट टू से डिवैड 3 जा 3 अब 16 के जो भी वक्राइवद है तू फूर टाइम से और 27 के प्रइवर स में تھे 3 times है, तब इन में हमें common जो है, वो factor लेना है, तो common 2 यहां पर है, लेकिन इधर नहीं है, यहां पर 3 हैं, लेकिन यहां पर 3 नहीं है, तो common एक भी factor नहीं आ रहा हो, तो हमें HCF लिखना है 1, क्योंकि 1 से सभी को divide होता है, तो 16 कोण से divide होगा ही, 27 को भी होगा, तो 1 is the highest common factor, इन दो numbers का 1 ही highest common factor होगा, अगर हम vertical method से देखें, तो 16 यहां पर 27 यहां पर, तो 16 और 27 में, दोनों नमबर को किसी भी नमबर से यहां पर divide नहीं होता है, तो यहां पर division आगे बढ़ेगा यह नहीं, क्योंकि दोनों नमबर को किसी भी नमबर से divide नहीं होता है, तो हमें HCF directly 1 नहीं होगा, अब यहां प्राइम नमबर दूसरा कोई भी नहीं है, जिससे 16 को divide हो, 2 से होगा, अब 27 को 3 से होता है, लेकिन दूसरे किसी प्राइम नमबर से नहीं होता, 3 से 16 को नहीं होता, तो इनका HCF हमें लिखना है 1, अब देखें, तीन नमबर से हैं, 18, 32 और 48, तो 8, 2 सभी even नमबर से हैं, तो यहां पे तीनों को 2 से divide होता है, तो हम 2 से divide करेंगे, 2 9 जा 18, 2 1 जा 2, 1 remainder, 2 6 जा 12, 2 2 जा 4, 2 4 जा 8, अब यह तीनों नमबर से हमें मिल गया है, 9 और 16, 9 को 3 से divide होता है, लेकिन 16 को 3 से divide नहीं होता, 16, 24 इन दोनों को 2 से divide होता है, लेकिन 9 को divide नहीं होगा, तो यहां पे अब हमें, मतलब divide करने वाला divisor या factor हमें नहीं मिल गा इनका, तो इनका इससे हमें लिखना है सिर्फ 2 नेक्स्ट जो question है, उसमें दो numbers है, 105 और 154, अब 105 इन प्लेस में 5 है, तो सबसे पहले हमें शुरू करना है 2 से, 2, 3, 5, 7, 11, 13, इन प्राइम नंबर से हमें divide करना है, और चेक करना है, तो 2 से divide होता है, कि देखें, दोनों numbers को 2 से 5, यह odd number है, यह even है, तो 2 से divide नहीं होगा, अब 3 से check करना है, 5 प्लस 1, 6 प्लस 0, 6, तो 6 को 3 से divide होता है, 3 की divisibility test है, कि जो digit है, उनके addition करो, अगर addition को 3 से divide होता है, तो उस number को 3 से divide होगा, तो 5 प्लस 1, 6 प्लस 0, 6, 6 को 3 से divide होता है, तो इस number को 3 से divide होगा, 5 प्लस 1, 6 प्लस 4, 10, अब 10 को 3 से divide नहीं होगा, तो इस number को 3 से divide नहीं होगा, 5 से चेक करना है तो यहां पी unit place में 5 है तो first number को 5 से divide होगा लेकिन second number को नहीं होगा क्योंकि unit place में 4 है तो 5 से नहीं divide हो रहा है तो अब 7 से divide करना है तो 7 की defilatist मतलब है लेकिन वो greater number के लिए हैं जो ज्यादा numbers हो तब अगर smaller number है तो हमें 7 से divide करके इसे जल्दी पता चल जाएका कि 7 से divide करके 7 वंजा 7 10 माइनस 7 3 7 5 से 35 तो 7 से divide होता है तो 7 2 से 14 15 माइनस 14 1 remainder 7 2 से 14 तो 7 को दोनों नंबर से 7 से दोनों नंबर को divide होता है तो 7 वंजा 7 7 5 से 35 7 2 से 14 7 2 से 14 अब 15 और 22 15 को 3 से और 5 से divide होता है लेकिन 3 5 से 22 को divide नहीं होता है तो इन दोनों का हमें लिखना है 7 क्योंकि 7 से ही इन दोनों को divide हो रहा है नेक्स्ट जो question है वो है 42 45 48 अब 42 45 48 5 यहां पे है तो odd number है 2 से तो आप इनसे भी को divide नहीं है कर सकते हैं तो 3 से चेक करना है तो 4 प्लस 2 6 6 को 3 से divide होगा 5 प्लस 4 9 3 से divide होगा 8 प्लस 4 12 12 को में 3 से तो इन तीनों numbers को 3 से divide होता है तो 3 वंजा 3 3 4 जा 12 3 वंजा 3 4 माइनस 3 1 रेमेंडर 3 5 जा 15 3 वंजा 3 1 रेमेंडर 3 6 जा 18 अब देखे 14, 15 और 16 ये 3 नमबर सा गए तो 14 को 2 से और 7 से divide होता है लेकिन 2 7 से दोनों मेंसे किसी भी नमबर से 15 को divide नहीं होता तो इसका मतलब तीनों को divide करने वाला अब कोई भी नमबर हमें नहीं मिलेगा तो इन तीनों नमबर का HCF हमें लिखना है 3 Next जो नमबर से हैं वो देखे 57, 75, 102 तो ये दो और नमबर से हैं तो इन तीनों को 2 से तो divide नहीं होगा अब हमें divide करना है 3 से तो 5 प्लस 7 12 3 से होता है 7 प्लस 5, 12 3 से होगा 2 प्लस 1, 3 तो तीनों नमबर को 3 से divide होगा यहाँ पे तो 3 से divide करना है 3 बन जा 3 5 माइनस 3 2 3 नहीं जा 27 3, 2 जा 6 3, 5 जा 15 3, 3 जा 9 सरी यहाँ पे 3, 3 जा 9 3 लिखना है 3, 3 जा 9 10 माइनस 9, 1 3, 4 जा 12 अब 19 यहाँ पे प्राइम नमबर आ गया अब 19 से 25 को तो divide नहीं होगा 34 को भी नहीं होगा तो अब तीनों नमबर को किसी भी नमबर से divide नहीं होने वाला तो हमें HCF लिखना है इनका 3 नेक्स्ट जो नमबर से हैं वो है 57 और 56 अब 56 और 57 consecutive नमबर से हैं अब देखे 56 को 2 से होता है divide लेकिन 57 को नहीं होगा क्योंकि यहां पर 7 है अब 57 7 plus 5 12 57 को 3 से divide होगा 6 plus 5 11 इसे 3 से नहीं होगा अब 3 के बाद जो प्राइम नमबर है 5 हमें चेक करना है तो 5 से इन दोनों को भी डिवाइड नहीं होगा फिर चेक करना है हमें 7 से तो 7 से 7 के टेबल में यह दो भी नमबर नहीं आते यहां पर 7 के टेबल में 56 आता है फिर उसके बाद जो prime number आता है वो 11 आता है तो 11 से इन दोनों को भी divide नहीं होगा तो इन दोनों को भी divide करने वाला कोई भी number prime number हमें नहीं मिलेगा तो हमें लिखना है इनका HCF 1 नेक्स्ट जो तीन numbers है 777, 315 और 588 अब देखें यहाँ पे 75 और 8 unit place में 758 है तो दो odd number और एक even है तो हम 2 से इन 3 को divide नहीं कर सकते तीनों numbers को तो उसके बाद जो prime number आता है वो 3 2, 3, 5, 7, 11, फिर उसके बाद 13 इन prime number से हमें चेक करना है तो 2 से तो नहीं होगा आप 3 से चेक करना है तो 7 plus 7, 14 plus 7, 21 21 को 3 से होता है तो इसको 3 से होगा 5 plus 1, 6 plus 3, 9 9 को भी 3 से होता है तो इस number को भी 3 से डिएड होगा 8 plus 8, 16 plus 5 16 plus 5, 21 21 को भी 7 से डिएड होगा 3 से डिएड होगा तो इसे हमें तीनों number को अभी 3 से डिएड करना है तो यहाँ पे होगा 3 to the तो इसलिए हमें आगे डिजिट है इसलिए जिरो लेना है अगर नहीं होता है तो जिरो लेकर 5 को लेना है तो 3, 5, 15, 105 अब 3, 3, 2, remainder 5-3, 2, 28, 3, 9, 27, 1, remainder 3, 6, 18 अब फिर तीनों नमबर को और हमें चेक करना है कि किस नमबर से डिवाइड होता है तो अब 2 से इनको पहले ही नहीं डिवाइड हुआ है तो 2 से अब इनको भी नहीं होगा 3 से और चेक करना है सभी को डिवाइड होता है क्या तो 5 प्लस 9, 14 प्लस 2, 16 16 को 3 से डिवाइड नहीं होता तो अब एक नमबर को 3 से नहीं हो रहा है तो आगे कि नमबर को चेक करना ही नहीं है त्री depths होता है कि नहीं है अगर वोई भी रहा है इनको त्री से तो आपने ञें कि इस जिए जाएट्य नहीं कर्णा यह कि इस नंबडर को अडियोर है फिर वाद हम्सेड चीख करना है फाईव से पाईव से तो इसे नहीं होगा接र siamo से डिवाइड होता है कि देखिए 7 तो डिवाइड देखिए 7 3 जा 21 25-21 4 49 7 7 जा 49 तो 7 से इसे डिवाइड हो रहा है तो आप इसे चेक करना है 7 जा 7 10-7 3 35 7 5 35 तो इसे भी हो रहा है 7 2 जा 14 5 रिमेंडर 56 7 8 जा 56 तो तीनों नमबर को तो भी आप 7 से डिवाइड हो रहा है तो आप ही 7 से चेक करना है डिवाइड करना है तो 7 3 जा 21 49 7 7 जा 49 अब से वन जा 7 3 7 5 जा 35 से वन से डिवाइड करेंगे तो 7 2 जा 14 5 7 8 जा 56 तो 37 यहां पर हमें मिल गया है तो 37 यह प्राइम नमबर है तो 37 अगर प्राइम नमबर मिल रहा हो तो इसे किसी और नमबर से डिवाइड अब नहीं होगा तो 37 से इन दोनों को होता है क्या चकर करना है डिवाइड तो यह 37 से स्माल अर नमबर है तो इनको डिवाइड ने होगा तो इनका जो है पाएगा वो इन दो नमबर्स का मल्टिप्लिकेशन होगा तो 3 इंटो 7 21 21 इस दो है चीए फाप गिवन 3 नमबर्स 771 सोरी 777 351 588 तो इस वीडियो मी इतना ही दोश्तों आगे नेंस्ट फ्रेक्टिस से 12 का कॉश्शन नमबर्स 2 है जिसमें हमें डिवजन में तरफ से इससे फाइड करना है तो वो डिवजन मेंतर कहां भी उन्त करनी है क्यों यसको है और कैसे यसको है वह हम अगली वीडियो में लेंगे